हेलो बच्चों, एक बार पुनः लेकर फिर से हाजिर हैं जीव विज्ञान के वो महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो यूपी बोर्ड एग्जाम में अधिकांशतः पूछे जाते हैं। और आज का टॉपिक हमने लिया है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। हमने अपने पिछले वीडियो में क्लास ट्वेल्थ का जो पहला चैप्टर है लैंगिक जनन, उसके बारे में पढ़ा था और आज हम उसी क्लास का सेकंड लेसन लेकर हाजिर हैं और जिसका नाम है पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। बच्चों, वैसे तो जनन को हम पहले समझ लेते हैं कि तीन प्रकार के होते हैं। मैंने अपने पिछले वीडियो में इसका जिक्र भी किया था, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन अर्थात लैंगिक जनन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन अर्थात अलैंगिक जनन और वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जिसे हम कहते हैं कायिक जनन। वैसे तो मुख्यतः जब भी पूछा जाता है तो वहाँ पे हम लोग दो ही प्रकार के जनन का जिक्र करते हैं, एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और दूसरा असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। बच्चों, आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं जो है सेकंड लेसन पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन। पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन किस प्रकार से होता है, आज हम इन्हीं के बारे में जानेंगे। तो बच्चों, पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन अंग जो होता है वो पुष्प ही होता है और पुष्प में पराग तथा अंडों का उत्पादन होता है। परागकण तथा निषेचन की क्रिया भी पुष्प में ही संपन्न होती है। बीज तथा फलों का विकास, साथ ही बीजों तथा फलों का प्रकीर्णन आदि कार्य भी पुष्प के माध्यम से ही संपन्न होते हैं। पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन जल तथा स्थल दोनों में संभव होते हैं। जो पुष्पी पादप होते हैं उनमें लैंगिक जनन जल तथा स्थल दोनों में हो सकते हैं। जिस पुष्प में नर तथा मादा जनन भाग होता है, इस प्रकार के पुष्प को हम बाइसेक्सुअल फ्लावर या द्विलिंगी पुष्प या उभयलिंगाश्रयी पुष्प के नाम से जानते हैं। जैसे मक्का हो गया हमारा, रेंडी हो गई, गुड़हल हो गया, नारियल हो गया आदि।
जब हम नर तथा मादा जनन भाग की बात करते हैं तो पुष्पों को हम अलग-अलग तरीके से अध्ययन कर, करने लगते हैं। तो जब नर तथा मादा भाग जिस पुष्प में अलग-अलग हों तो ऐसे पौधे एकलिंगी कहलाते हैं। जैसे खजूर हो गया, सहसूत हो गया, भांग हो गया, पपीता, ये सभी पौधे जो होते हैं एकलिंगी या एकलिंगाश्रयी होते हैं। और द्विलिंगी में मक्का, रेंडी, गुड़हल, नारियल आदि। बच्चों, पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन के लिए मुख्यतः चार भाग बताए गए हैं। कौन-कौन से? एक तो हमारा कैलिक्स है जिसे हम वाह दलपुंज कहते हैं। एक हमारा कैरोला है जिसे हम दलपुंज कहते हैं। एक हमारा एंड्रोसियम है जिसे हम पुमंग के नाम से जानते हैं। और एक हमारा गाइनोसियम है जिसे हम जायांग के नाम से जानते हैं। वाह दलपुंज और दलपुंज ये दोनों पुष्प में कॉमन रूप से पाए जाते हैं, लेकिन जो ये पुमंग होता है ये पुष्प का नर भाग होता है और ये जायांग होता है ये पुष्प का मादा भाग होता है। ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं। ये देखिए पुष्प की संरचना यहाँ पे दी गई है और उसमें बताया गया है कि ये जो हरे कलर के होते हैं ये हमारे क्या कहलाते हैं, वाह दलपुंज। और जो ये हमारे रेड कलर के अर्थात रंगीन हैं ये हमारे कहलाते हैं दलपुंज। और ये जो हमारी स्टिग्मा है यही हमारी क्या कहलाती है, वर्तिकाग्र, वर्तिकाग्र। और ये मादा पुष्प का मादा भाग होती है, मादा जनन भाग। और जो बीच में हरा हरा डंठल नुमा भाग होता है इसे कहते हैं वर्तिका। इतनी बात तो आपको समझ में आ गई होगी। और ये जो छह आपको दिखाई दे रहे हैं ये हमारे क्या होते हैं, एंथर होते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, पराग कण के नाम से जानते हैं। बीच का जो गोल गोल भाग होता है ये कहलाता है ओवरी, जिसे हम लोग अंडाशय के नाम से जानते हैं। आइए आगे चलते हैं। कैलिक्स क्या है? जैसा कि अभी मैंने पुष्प में आपको बताया, अब इसकी कुछ परिभाषा भी जान लेते हैं कि पुष्प के आधारी भाग में बाहर की ओर हरे रंग के अनेक दलपत्र होते हैं। इन्हीं दलपत्रों के समूह को वाह दलपुंज कहते हैं।
ये प्रत्येक पुष्प में अलग-अलग संख्या में उपस्थित होते हैं और इनका जो मुख्य कार्य होता है वो होता है पुष्प की सुरक्षा करना। इनका जो मुख्य कार्य होता है पुष्प की सुरक्षा करना। तो पूछ सकता है कि पुष्प की सुरक्षा पुष्प का कौन सा भाग करता है, तो बता दीजिए कि पुष्प की सुरक्षा पुष्प का कैलिक्स भाग करता है, अर्थात वाह दलपुंज जो होते हैं यही पुष्प को प्रोटेक्ट करते हैं। आगे चलते हैं, दलपुंज। जैसा कि मैंने अभी बताया आपको कि जो दलपुंज होते हैं अर्थात कैरोला होता है, ये पुष्प का रंगीन भाग होता है और इनका जो मुख्य कार्य होता है वो कीटों और पक्षियों को अपनी ओर आकर्षित करना। आकर्षित करना मतलब कीटों के माध्यम से परागण की क्रिया करते हैं ये लोग। परागण की एक परिभाषा होती है कि मेल पुष्प के परागकोश से, मेल पुष्प के परागकोश से परागकण निकलकर फीमेल पुष्प के वर्तिकाग्र तक पहुंचने की क्रिया को परागण कहते हैं। बच्चों ये दो प्रकार का होता है, एक स्वपरागण और एक परपरागण, और दोनों का जिक्र हम किसी एक दूसरे वीडियो में करेंगे। आगे चलते हैं इस टॉपिक में। पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन के लिए पुष्प के नर तथा जो मादा भाग होते हैं वो आपस में क्रिया करते हैं। पुष्पीय पादपों में जो लैंगिक जनन के लिए पुष्प के नर भाग को हम पुमंग कहते हैं और जो मादा भाग होता है उसे हम जायांग कहते हैं। और पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन के लिए जो नर भाग पुमंग होता है वो मुख्यतः तीन भागों में बटा होता है। कौन-कौन से? एक तो हमारा होता है योजी कनेक्टिविटी, और दूसरा होता है फिलामेंट, और तीसरा परागकोश। योजी पुष्प का वो भाग होता है जहां पर पुष्प कनेक्ट होता है, और पुतंतु जो होता है वो पुष्प का मध्य भाग होता है, ये धागे के समान अब होता है दिखने में। और जो पराग कोश होते हैं यही पराग कोश में पराग कण का निर्माण होते हैं। किसका? पराग कण का निर्माण होते हैं। तो जहाँ पे पराग कण का निर्माण होता है वही कहलाता है हमारा पराग कोश। इंग्लिश में हम इसे एंथर के नाम से जानते हैं। कहते हैं कि पुतंतु के अंतिम सिरे पर एक पिंड के समान रचना होती है जिसे पराग कोश कहते हैं, और इस संरचना में दो पालियां होती हैं। प्रत्येक पाली के अंदर दो कोष्ठक होते हैं और ऐसे कोष्ठक को लघु बीजाणु धानी के नाम से हम जानते हैं। यहाँ पर एक एंथर का चित्र दिया गया है, आप लोगों को मैं जूम करके दिखाता हूँ। ये एंथर है, यही परागकण है और इसको जब अनुप्रस्थ काट काट करके इसके दिखाया गया है किस प्रकार से बीजाणुधानी चार परतों से घिरी रहती है, ये आप लोगों को इसमें दिखाया गया है। आगे चलते हैं। प्रत्येक लघु बीजाणुधानी चार परतों से घिरी होती है। वो चार परतें कौन-कौन सी होती हैं? जैसे एक तो होती है आपकी बाह्य त्वचा, जिसे हम एपिडर्मिस कहते हैं, ये बाहरी भाग होता है। दूसरी अंतःसियम, जिसे हम इंडोथीसियम कहते हैं, ये पुष्प जो एंथर होता है उसका निचले का भाग, नीचे परत का भाग होता है, जो पराग कोश के स्फुटन में मदद करता है। जो मध्य परत होती है, इसका कार्य होता है लघु बीजाणुधानी को पोषण प्रदान करना, अर्थात ये शीघ्र ही नष्ट हो जाते हैं। और जो टैपिटम होता है, ये लघु बीजाणुधानी का सबसे आंतरिक परत होती है और इसकी कोशिकाओं में एक या एक से अधिक केंद्रक भी उपस्थित होते हैं। प्रत्येक लघु बीजाणुधानी में हजारों की संख्या में लघु बीजाणु उपस्थित होते हैं और इन्हीं के अंदर परागकण बनते हैं। परागकोश या लघु बीजाणुधानी के अंदर लघु बीजाणु के निर्माण प्रक्रिया को लघु बीजाणु जनन कहते हैं। जब लघु बीजाणु की कोशिकाएँ द्विगुणित अर्थात डिप्लॉइड होती हैं तो मातृ कोशिका का कार्य करने लगती हैं और इस जिसके कारण अर्धसूत्री विभाजन होता है और उसके फलस्वरूप चार अगुणित बीजाणु बनते हैं। प्रत्येक लघु बीजाणु विकसित होकर परागकण का निर्माण करते हैं। प्रत्येक परागकण गोलाकार होते हैं जो दोहरी परत से घिरे होते हैं। सबसे बाहरी परत को बाह्यचोल अर्थात एक्जाइन तथा आंतरिक परत को इनटाइन कहते हैं और ये क्रमशः स्पोरोलेनिन तथा पैक्टोसेलुलोज के बने होते हैं। कभी पूछ सकता है कि पराग को जो होते हैं ये किसके बने होते हैं, तो बता सकते हैं कि ये स्पोरोलेनिन तथा पैक्टोसेलुलोज के बने होते हैं। अब जानते हैं कि लघु युग्मक जनन किसे कहते हैं। बच्चों, परागकण या लघु बीजाणु नर गैमेटोफाइट का प्रथम कोशिका होती है जिसमें केवल एक अगुणित केंद्रक होता है और प्रारंभ में यह लघु बीजाणुधानी के अंदर विकसित होता है। इसमें असमान कोशिका विभाजन होता है जिसके फलस्वरूप एक छोटा जनन कोशिका तथा एक बड़ा कायिक कोशिका बनते हैं। जनन कोशिका में पुनः विभाजन होता है और जिसके फलस्वरूप नर युग्मक बनते हैं और इस प्रकार के परागकण क्या होते हैं? त्रिकोशिकीय होते हैं। चित्र में जैसा कि आपको दिखाया गया है कि एक कोशिका से माइटोसिस के द्वारा, अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा कितनी कोशिकाओं का निर्माण होता है। अब आगे पुष्प का जो मादा भाग होता है, मादा जनन भाग होता है, उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, जिसे हम गाइनोसियम के नाम से जानते हैं। बच्चों, पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन के लिए जायांग पुष्प का मादा भाग जो होता है, जब ये मात्र एक स्त्री केसर का बना होता है तब इसे एकांडपी कहते हैं, और जब ये एक से अधिक स्त्री केसर का बना होता है तब इसे बहुअंडपी के नाम से जाना जाता है। जैसा कि आप इसमें देख रहे होंगे कि किस प्रकार से पौधे में स्त्री केसर को दर्शाया गया है। मैं आपको जिक्र कर रहा था, यही जो भाग होता है पौधे का, ये बीच वाला, इसे ही हम लोग ओरी कहते हैं, अंडाशय। और ये हमारा वर्तिका होती है और ये हमारा वर्तिकाग्र होता है। ये बात तो आपको समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं। प्रत्येक स्त्री केसर के तीन भाग होते हैं। कौन कौन से? वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय। जैसा कि पुष्प में आपको दिख रहा होगा कि ये जो स्त्री केसर का पहला भाग है ऊपर का, जिसे हम वर्तिकाग्र के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? वर्तिकाग्र, और इंग्लिश में स्टिग्मा कहते हैं। और ये जो बीच का भाग होता है इसे हम वर्तिका कहते हैं, जिसे हम इंग्लिश में स्टाइल कहते हैं। और एक भाग होता है इसका अंडाशय, जिसे हम ओरी कहते हैं। कौन सा भाग? ये भाग, ये होता है अंडाशय, ओवरी, और ये होता है वर्तिकाग्र, और ये होता है वर्तिका। आगे चलते हैं। इनमें से पुष्प का जो नीचे फूला हुआ भाग होता है उसे अंडाशय कहते हैं, और अंडाशय से जुड़ी हुई एक पतली नलिकाकार होती है जिसे हम वर्तिका के नाम से जानते हैं। और वर्तिका के ऊपर एक घुंडी नुमा जो संरचना होती है जिसे हम वर्तिकाग्र कहते हैं। हम इसको परिभाषा के रूप में भी समझ सकते हैं। अंडाशय के अंदर एक गर्भाशयी गुहा होती है जिसमें एक या अनेक बीजांड होते हैं। गर्भाशयी गुहा के अंदर की ओर अपरा अवस्थित रहती है और उत्पन्न होने वाले दीर्घ बीजाणुधानी को बीजांड कहते हैं।
एक अंडाशय, जो एक अंडाशय में एक बीजांडु हो सकता है, जैसे सूर्यमुखी। एक अंडाशय में अनेक बीजांड भी हो सकते हैं, जैसे पपीता है, आर्किड्स है, तरबूज है, इस तरह के। और बीजांड में मादा युग्मक बनते हैं, जिसे हम ओयूम कहते हैं। कभी पूछ लेता है कि ओयूम किसे कहते हैं, तो कह सकते हैं कि बीजांड में जो मादा युग्मक बनते हैं वो हमारा क्या कहलाता है, ओयूम कहलाता है। ये देखिए एक बीजांड का अनुदैर्ध्य काट है दीर्घ बीजाणुधानी का, जिसमें हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से ये एक बीजाणुधानी है, गुरु बीजाणुधानी के नाम से जानते हैं। एक बीजांड का अनुदैर्ध्य काट है और ये बीजांड जो होता है निम्न भागों में बटा होता है। एक तो इसका होता है पहला भाग बीजांड काय। ये बीजांड काय बीजांड का मुख्य भाग होता है और पैरेन्काइमेट ऊतक का बना होता है। इसकी कोशिकाओं के अंदर प्रचुर मात्रा में खाद्य पदार्थ संचित होते हैं। बीजांड का दूसरा भाग जो होता है वो बीजांड द्वार के नाम से जाना जाता है और यही बीजांड द्वार जो होता है दो या एक आवरण से ढका होता है। कुछ बीजांडों में इसका अभाव भी होता है। आवरणों से बीजांड पूर्ण रूप से ढका नहीं होता है और शिखाग्र पर खुले हुए भाग को बीजांड द्वार के नाम से जाना जाता है। एक क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, चल निभाग, ये भी बीजांड का ही एक भाग होता है जो निभाग के नाम से जानते हैं। बीजांड द्वार के विपरीत बीजांड का वो भाग जहां आवरण निकलते हैं उसे ही हम चलाजा या निभाग के नाम से जानते हैं। नाभिका किसे कहते हैं? बीजांड में बीजांड काय का वो स्थान जहां बीजांड वृंत जुड़ा होता है उसे ही क्या कहते हैं, हाइलम या नाभिका के नाम से जानते हैं। और इसी बीजांड काय में एक स्थान होता है भ्रूण कोश। ये हमारा जो चित्र बना हुआ है ये भ्रूण कोश का ही चित्र है। आप लोगों को जूम करके दिखा रहे हैं कि किस प्रकार से भ्रूण कोश का ये पेपर में आपको पूछा भी जाता है और लोग जो बच्चे होते हैं वो गलत करके भी चले आते हैं। बीजांड द्वार के ठीक पास भ्रूण कोश अवस्थित होता है। प्रत्येक बीजांड में समानता एक भ्रूण कोश होता है जो अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा बनाया जाता है। एक विकसित भ्रूण कोश में निम्नलिखित रचनाएं पाई जाती हैं। कौन कौन सी? एक तो अंड समुच्चय होती है। अंड समुच्चय मतलब कि ये बीजांड द्वार की ओर स्थित तीन कोशिकाओं का समूह होता है और नीचे वाली कोशिका को अंड कोशिका कहते हैं और बगल के दोनों कोशिकाओं को सहायक कोशिका के नाम से जाना जाता है।
एक भ्रूण में केवल एक ही अंडकोशिका का निर्माण होता है, एक भ्रूण में केवल एक ही अंडकोशिका का। और इसी भ्रूण कोश का दूसरा भाग है केंद्रीय कोशिका। अंड समुच्चय के नीचे के भाग को केंद्रीय कोशिका कहते हैं। भ्रूण कोश के मध्य भाग में इसके अंदर दो ध्रुवीय केंद्रक होता है। ये निषेचन के पूर्व संयोग करके एक द्विगुणित केंद्रक बनाता है और केंद्रीय कोशिका में एक बड़ी रिक्तिका होती है। एंटीपोडल सेल्स, ये भ्रूण कोश के चलेजल छोर के और तीन कोशिकाओं से घिरी होती है, जिसे हम एंटीपोडल सेल्स कहते हैं। और ये कोशिकाएँ निषेचन के पहले या तुरंत बाद क्या हो जाती हैं? नष्ट हो जाती हैं। एक क्वेश्चन आपके बोर्ड में बहुत पूछा जाता है, गुरु बीजाणु किसे कहते हैं? गुरु बीजाणु जनन। पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन के लिए गुरु बीजाणु मातृ कोशिका से गुरु बीजाणु बनने की प्रक्रिया को गुरु बीजाणु जनन कहते हैं। गुरु बीजाणु मातृ कोशिका एक बड़ी कोशिका होती है जिसमें सघन जीवद्रव्य तथा एक केंद्रक होता है और गुरु बीजाणु मातृ कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन के बाद चार गुरु बीजाणु बनाते हैं। गुरु युग्मक जनन, इसको हम देख लेते हैं। तो गुरु युग्मक जनन गुरु बीजाणु से पूर्ण भ्रूण कोश में बनते हैं और गुरु युग्मक जनन जो होते हैं ये अधिकांश पुष्पी पादपों के एक क्रियाशील और जबकि अन्य तीन विकसित हो जाते हैं। कहने का तात्पर्य है कि किस प्रकार से क्रियाशील गुरु बीजाणु एक रूप में विकसित होते हैं और एक अकेले गुरु बीजाणु के भ्रूण बनने की विधि को एक गुरु बीजाणु विकास कहा जाता है। गुरु बीजाणु जनन तथा भ्रूण का विकास। क्रियात्मक गुरु बीजाणु का केंद्रक समसूत्री विभाजन से दो संतति केंद्रक बनाते हैं, जो गुरु बीजाणु के दो सम्मुख ध्रुवों पर चले जाते हैं। फिर ये दोनों केंद्रक बड़ी रिक्तिका द्वारा अलग होकर विपरीत ध्रुवों पर पहुँच जाते हैं तथा दो न्यूक्लिएट भ्रूणकोश की रचना करते हैं। दो अन्य समसूत्री केंद्रीय विभाजन परिणाम स्वरूप चार न्यूक्लिएट, फिर उसके बाद आठ न्यूक्लिएट भ्रूणकोश की रचना करते हैं और इनमें से चार माइक्रोपाइलर छोर पर स्थित होते हैं तो चार चैलेजल छोर पर रहते हैं। माइक्रोपाइलर छोर के चार केंद्रकों में से तीन अंड समुच्चय बनाते हैं तथा चौथा नीचे की ओर खिसक जाता है और ध्रुवीय केंद्रीय केंद्रक का निर्माण करता है। चैलेजल छोर की तरफ तीन केंद्र प्रतिव्यांत कोशिकाएँ बनाते हैं तथा चौथा खिसक कर दूसरा ध्रुवीय केंद्रक बना लेता है।
बच्चों, ये आपका रहा आज का टॉपिक जिसे हमने लिया था इंटर के एनसीईआरटी बायोलॉजी के सेकेंड लेसन पुष्पी पादपों में लैंगिक जनन से। बच्चों, इसी तरीके के आपको हम वीडियो लेकर आते रहेंगे और विभिन्न प्रकार के क्वेश्चनों को आसान बनाते रहेंगे। आप मेरे YouTube channel SP biology sir को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और कोशिश करिए कि अधिक से अधिक लोगों तक इसका मेथड पहुंच सके और इसका लाभ ले सकें। अगले वीडियो में हम फिर हाजिर होंगे अगला टॉपिक लेकर इसी क्लास का। तब तक के लिए जय हिंद।